तो इस वीडियो में हम बात करेंगे लाडो लक्ष्मी योजना 2024 का फॉर्म कैसे भरें, जिसके अंतर्गत सभी महिलाओं को प्रतिमाह इक्कीस सौ रुपये देने का यहाँ पर बात कही गई है। इसमें कागज़ कौन कौन सा लग रहा है, चूँकि शपथ ग्रहण समारोह अब हो चुका है, अब नए सीएम बहुत ही जल्द यहाँ पर इस योजना की ऑफिशियल घोषणा कर सक कर देंगे। और यहाँ पर आप सभी जान रहे हो कि भाजपा के द्वारा वर्तमान में इस तरह के अन्य राज्यों में जैसे कि एमपी में लाडली लक्ष्मी योजना भी चल रही है, इसी प्रकार उड़ीसा में सुभद्रा योजना भी चल रही है। तो इसी प्रकार यहाँ पर हरियाणा में भी लाडो लक्ष्मी योजना का ऑनलाइन फॉर्म साथ ही साथ ऑफलाइन फॉर्म जारी कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख पाओगे कि आपको फॉर्म कैसे भरना है, कागज़ कौन-कौन से लग रहे हैं, आपके अंतर्गत क्या-क्या पात्रता होनी चाहिए, उम्र क्या होनी चाहिए और साथ ही साथ ये सारे फॉर्म को कैसे भरना है इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत से शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी यहाँ पर वीडियो को जल्दी जल्दी से अपने सभी मित्रों को शेयर कर देंगे। आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए देखते हैं फॉर्म को कैसे भरना है, डॉक्यूमेंट क्या-क्या लग रहा है। तो यहाँ पे देख पा रहे हो लाडो लक्ष्मी योजना 2024 आवेदन हेतु आवश्यक जानकारी मात्रक आपको क्या-क्या यहाँ पे ध्यान में रखना है। यहाँ पर जितने भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगेंगे आपको इस फॉर्म में भरने, इस फॉर्म को भरते हुए ही आपको पता चल जाएगा। साथ ही साथ मैं अलग से भी आपको बता दूंगा कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं। ठीक है, जैसे ही आपके यहाँ पर फॉर्म जारी कर दिया जाता है, आप इन सभी डॉक्यूमेंट्स को यदि पहले से ही तैयार रखिएगा तो आपको फॉर्म भरने में किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी। आप तुरंत ही फॉर्म भर पाओगे और बिना किसी रुकावट का सबसे पहले सबसे तेज़ी से आपका ही पैसा आएगा। ठीक है, तो चलिए शुरुआत से शुरू करते हैं। सबसे पहला है आवेदिका की समग्र आईडी। यहाँ पर आप सभी जानते हो हरियाणा के परिवार के यहाँ पर आईडी बनाई गई है, परिवार कार्ड बनाया गया है। तो परिवार कार्ड की जो भी यहाँ पर यहाँ पर आईडी है उसे यहाँ पर भर देना है। ठीक है, आप सभी को परिवार कार्ड बना लेना है। दूसरे नंबर पे है आधार कार्ड। आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर लिख देना है जो कि 12 अंकों का होता है। इसे लिखने में किसी प्रकार की त्रुटि नहीं करनी है। आपको यदि किसी प्रकार की दिक्कत होता है तो सबसे पहले आप पेंसिल से भरिए। ध्यान रखेंगे, सबसे पहले आप पेंसिल से भर लीजिए और किसी प्रकार की त्रुटि होती है तो फिर आप उसे मिटा करके इरेज कर सकते हो, फिर आप पेन से भरिए। लेकिन आपको यहाँ पर गलत नहीं भरना है, क्योंकि एक बार जो काम यहाँ पर अच्छा होता है वो हमेशा के लिए अच्छा होता है, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होती है। तीसरे नंबर पर है आवेदिका का नाम। आपको सुस्पष्ट शब्दों में आवेदिका का नाम भर देना है। चौथा नंबर का कॉलम है आवेदिका के पति या पिता का नाम।
यहाँ पर आपको पति के नाम भरना है। पति के ना रहने की स्थिति में आप यहाँ पर अपने पिता का भी नाम भर सकते हो। पाँचवें नंबर पर है जन्म तिथि। यहाँ पर आपको जन्म तिथि अपनी भरनी है, जिसमें से पहले नंबर पर आपको दिनांक भरना है। यहाँ पर दोनों खानों में भरना है। मान लीजिए कि आपका जन्म तिथि एक से लेकर के नौ के बीच है तो आप यहाँ पर शून्य एक, शून्य दो इस प्रकार से लिखिएगा। माह में भी आपको उसी तरह से लिखना है, किसी भी खाने को खाली नहीं छोड़ना है। वर्ष में भी आपको यहाँ पर पूरा चार डिजिट दिया गया है, चार अंक अच्छे से भर देना है। छठा नंबर पर है आवेदिका का पता। आप यहाँ पर हरियाणा के जिस ज़िले के जिस प्रखंड में रहते हो, आपको सुस्पष्ट साफ शब्दों में यहाँ पर आपको अपना पता लिखना है। इसमें पता में आप यहाँ पर ग्राम, शहर, वार्ड का नाम लिखोगे, जिला का नाम लिखोगे, पिन कोड संख्या यहाँ पर अच्छे से अंक करिएगा। सातवें नंबर पर है आवेदिका का मोबाइल नंबर। यहाँ पर आपको यदि आपके पास उपलब्ध हो तो वही मोबाइल नंबर डालिए जो आप यहाँ पर खाता संख्या दे रहे हो, ठीक है। जो भी आप यहाँ पर खाता संख्या दोगे उस जो उसके साथ लिंक वाला, उस खाता से लिंक वाला या फिर आधार कार्ड से लिंक वाला मोबाइल नंबर दीजिए, जिसमें किसी तरह का यदि मैसेज आता है तो आपको तुरंत ही मैसेज उपलब्ध हो जाए, किसी प्रकार की उसमें परेशानी ना हो। आठवें नंबर पर आपको वर्ग में यहाँ लगाना है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हो, सामान्य, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, किसमें आप बिलोंग करते हो, आपको यहाँ पर टिक लगा देना है। नौवें नंबर पर है क्या शासन से विधवा, निःशक्त इत्यादि पेंशन प्राप्त कर रहे हैं। यदि आपको विधवा पेंशन या फिर किसी अन्य तरह का पेंशन मिल रहा है तो आप हाँ में लगाइएगा, अन्यथा आपको नहीं मिल रहा है तो आप नहीं में टिक लगाइएगा, ठीक है। दसवें नंबर पर है विवाह की स्थिति। यदि आपकी शादी हो गई है तो आप विवाहित में लगाइएगा। यदि आप किसी प्रकार का यहाँ पर, यहाँ पे और भी कॉलम है जैसे तलाकशुदा है, विधवा है, परित्यक्ता है, आप इसमें से यहाँ पर देख कर लिख लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर है आवेदिका द्वारा की गई घोषणा। इस फॉर्म को भर रहे हो तो आपके अंदर क्या-क्या पात्रता होनी चाहिए, यहाँ पर ये घोषणा में दी गई है। तो देखिए यहाँ पर है मैं घोषणा करती हूँ कि क्या-क्या यहाँ पर है, मेरे परिवार की सम्मिलित रूप से वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से कम है। ढाई लाख से रुपए से कम होगा आपके परिवार की वार्षिक आय, तभी आप इस फॉर्म को भर पाओगे, ठीक है। और दूसरा दे रखा है मैं स्वयं या मेरे परिवार का कोई भी सदस्य करदाता नहीं है। आपके परिवार में कोई भी इनकम टैक्स पे यहाँ पे नहीं होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर भर, भर पाओगे। मैं स्वयं या मेरे परिवार का कोई भी सदस्य केंद्र, राज्य सरकार के शासकीय विभाग, मंडल, उपक्रम, स्थानीय निकाय में नियमित या फिर संविधित कर्मी के रूप में नियोजित नहीं है अथवा सेवानिवृत्ति के पश्चात पेंशन प्राप्त नहीं कर रहे हैं। आपको सभी में टिक लगाते जाना है, ठीक है। एक, दो, तीन।
मेरे स्वयं या मेरे परिवार के किसी भी सदस्य के नाम से चार पहिया वाहन अथवा ट्रैक्टर नहीं है, इसमें भी आपको टिक लगा देना है। मेरे परिवार के पास सम्मिलित रूप से पाँच एकड़ से अधिक भूमि नहीं है। मुझे भारत सरकार, राज्य सरकार की किसी योजना में प्रतिमाह एक हज़ार रुपये या अधिक राशि प्राप्त नहीं हो रही है। आपको किसी भी तरह का पेंशन, वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन मिल रहा है तो आप इसके अंतर्गत नहीं कर सकते हो। यहाँ पर आपको टिक लगा देना है, मुझे किसी प्रकार का राशि प्राप्त नहीं हो रही है। ठीक है, अगला है कि मैं स्वयं या मेरे परिवार में कोई सदस्य निर्वाचित एवं मनोनीत जनप्रतिनिधि, पंचायत के वार्ड पंच या उप सरपंच को छोड़कर नहीं है, इसमें भी लगा देना है। यानी कि आप इसे घोषणाएँ कह लीजिए या फिर मान्यताएँ कह लीजिए, ये सभी मान्यताओं को पूरा करते हो तभी आप इस अंतर्गत फॉर्म भर पाओगे। मैं स्वयं या मेरे परिवार में कोई सदस्य भारत सरकार, राज्य सरकार द्वारा चयनित मनोनीत बोर्ड, निगम, मंडल, उपक्रम के अध्यक्ष, संचालक सदस्य नहीं है। ये सभी आपकी मान्यताएँ हो गई। अंत में है कि मैं
और देखिए यहाँ पे दे रखा है कि मैं एतद द्वारा ये घोषणा करती हूँ कि मुझे यहाँ पर लाडो लक्ष्मी योजना 2024 पोर्टल ऐप पर आधार आधारित प्रमाणीकरण प्रणाली के साथ खुद को प्रमाणित करने और आधार आधारित प्रमाणीकरण के बाद अपना आधार नंबर, बायोमेट्रिक या one time pin OTP data प्रदान करने की सहमति देने में कोई आपत्ति नहीं है। मैं यह भी सहमति देती हूँ कि मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना 2024 मेरी पहचान स्थापित करने और प्रमाणित करने के लिए मेरे आधार नंबर का उपयोग कर सकता है। मैं एतद द्वारा सरकार केवल सरकारी योजना या गैर या सरकारी योजना के लाभों को प्राप्त करने के उद्देश्य से या अन्य राज्य या केंद्र सरकार के विभागों के साथ अपने आधार ई के वाई सी वितरण साझा करने की सहमति देती हूँ। ठीक है, यहाँ पर आपको साइन कर देना है और इस फॉर्म को जमा कर देना है। ठीक है, यहाँ पर एक और है, कार्यालय हेतु उपयोगी, ये जो रसीद है आपको मिल जाएगी। ठीक है, यह रसीद आपको मिल जाएगी और आप इस रसीद को अच्छे से रखिएगा। यहाँ पर है लाडो लक्ष्मी योजना 2024 के अंतर्गत आपका ऑनलाइन आवेदन सफलतापूर्वक दर्ज कर दिया गया है। आपका ऑनलाइन पंजीकरण क्रमांक यहाँ पर आपका ऑनलाइन करके जो पंजीकरण क्रमांक है वो लिख देगा। आवेदन तिथि यहाँ पे लिख दिया होगा। आवेदिका का नाम यहाँ पर लिख दिया गया होगा, पिता या पति का नाम। आपके द्वारा दी गई जानकारी आधार निम्नानुसार स्थितियाँ पाई गई है। आपका आधार बैंक लिंक है, यदि होगा तो हाँ में यहाँ पर होगा, नहीं होगा तो आप लिंक करवा लीजिएगा। आपका बैंक अकाउंट डीबीटी इनेबल है, अगर नहीं होगा तो इनेबल करवा लीजिएगा, इसे दोनों में आपका टिक लग जाएगा। आगे है कि कार्यवाही पूर्ण किए जाने एवं पात्रता होने पर ही आपके कार्यों के आपके स्वयं के आधार लिंक डीबीटी इनेबल खाते की राशि प्राप्त होगी। यह मात्र आवेदन की पावती है। आवेदन परीक्षण उपरांत पात्र आवेदिका होने की दशा में ही योजना अंतर्गत लाभान्वित किया जा सकेगा। निम्न कारणों से आवेदन ग्राह्य नहीं किया जा सकता। क्या कि पहला देखिए यहाँ पर निम्न कारणों से आवेदन ग्राह्य नहीं किया गया है। यहाँ पर कारण होगा अविवाहित होने से। अगला हो सकता है आयु 21 से 60 वर्ष के मध्य ना होने से। और तीसरा हो सकता है कि परिवार पहचान पत्र में आधार ई के वाई सी ना होने से। ठीक है, ई के वाई सी पूर्ण करवाएंगे और या फिर पुनः आवेदन करेंगे। तो यहाँ पर फिर आपको जारीकर्ता का हस्ताक्षर एवं सील मिल जाएगा और फिर ये आपको फाड़ कर मिल जाएगा। आप इसको भविष्य के लिए सुरक्षित रख सकते हो। यदि यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पर आपको सबसे पहले आधार कार्ड संख्या लगेगा, आधार कार्ड, उसके बाद आधार कार्ड के जेरोक्स के हरियाणा निवासी प्रमाण पत्र लगेगा, परिवार पहचान पत्र, बैंक खाता, mobile number, passport size photo लगेगा, आय प्रमाण पत्र लगेगा। ये सभी डॉक्यूमेंट्स का आपको जेरोक्स लग सकता है। चलिए, धन्यवाद।